जय हिंद, bajrangistudypoint में आप सभी का स्वागत है। इस तरफ हर जगह यही एक ही सुर्खी है कि ईरान के राष्ट्रपति की हत्या हो चुकी है, उनके साथ एक हादसा हो चुका है। तो अब हमें ये जानना है कि उनकी हत्या हादसा थी या साजिश थी, यानी उनकी हत्या एक एक्सीडेंट हुई है या प्री प्लान्ड मौत है ईरान के राष्ट्रपति की। तो हर टीवी चैनल पर, हर न्यूज़ चैनल पर यही दिखाया जा रहा है कि ईरान के राष्ट्रपति का हादसा हो गया है और हेलीकॉप्टर में उनका हादसा हो चुका है। तो हम लोग इस पर चर्चा करेंगे कि क्या किसने मारा है ईरान के राष्ट्रपति को। देखिए, दो तरफ सवाल उठते हैं, एक तो मोसाद की तरफ उठते हैं जो इसराइल की खुफिया एजेंसी है, और दूसरा सीआईए की तरफ सवाल उठते हैं जो अमेरिका की खुफिया एजेंसी है। तो इस पर हम चर्चा करेंगे कि किसने मारा है या किसका हाथ हो सकता है ईरान के राष्ट्रपति की मौत में। और ये इतना चिंता की विषय ये इसलिए है क्योंकि युद्ध की चिंता से तेल के दाम बढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको सबको पता है ईरान एक ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है, क्योंकि यहाँ पर तेल बहुत बहुत मात्रा में पाया जाता है। तो अगर वहाँ के राष्ट्राध्यक्ष का मर जाना या कहें कि मौत हो जाना या साजिश से मार देना कोई छोटी-मोटी बात नहीं है। तो इसकी वजह से जो इंटरनेशनली ऑयल का इम्पोर्ट या एक्सपोर्ट है वो बाधित हो सकता है। तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल एनालिसिस करेंगे कि किसका हाथ है इनको मारने में, और अब ईरान में वाइस प्रेसिडेंट आगे कौन बनकर आएगा, और एक सिलसिलेवार तरीके से हम लोग जानेंगे कि क्या-क्या इनके साथ हुआ था। और आखिरी में आप लोग ही बताइएगा कि, कि क्या इनकी हत्या हादसे से हुई है या कोई साजिश थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हर जगह यही सुर्खी है कि Iran president Ebrahim Raisi dead in chopper crash. Chopper का मतलब वही हेलीकॉप्टर क्रैश होने की वजह से अब इनकी मौत हो गई है। ये हैं कौन? ये ईरान के प्रेसिडेंट हैं, इनका नाम है इब्राहिम राइसी। और ये मीडिया में स्टेट मीडिया रिपोर्ट्स ने यानी एकदम कंफर्म कर दिया था कि ये मर गए हैं। तो इनकी मौत की पुष्टि वहीं के लोकल मीडिया हाउस ने की थी। देखिए, ये है वह इलाका जहां पर उनका चॉपर क्रैश हुआ था, और ये आपको चॉपर दिख रहा होगा या हेलीकॉप्टर दिख रहा होगा। लिखा है visual of helicopter wreckage sites have been released, यानी आप सबके सामने दिखाया गया है कि हाँ यहाँ पर हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है और यहीं पर इनकी मृत्यु हुई है। ये देखिए, ये Iran channel plays footage from the crash site. अब ये लोग पहुंच गए हैं मौका वारदात पर और सब कुछ सबको मीडिया हाउस को दिखा रहे हैं, यानी पूरे वर्ल्ड को दिखा रहे हैं कि क्या-क्या हुआ था यहाँ पर। और जो हेलीकॉप्टर दुर्घटना हुई है उसमें सिर्फ इब्राहिम राइसी प्रेसिडेंट ही नहीं थे, बल्कि उनके फॉरेन मिनिस्टर भी थे। उनका नाम है हुसैन अमीरुद्दौला। ये दोनों एक ही हेलीकॉप्टर में बैठे हुए थे और जिसमें ये दोनों बैठे हुए थे उसमें टोटल पंद्रह लोग थे, तो यानी पंद्रह लोग मारे गए हैं, जिसमें मुख्यतः में प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम राइसी और फाइनेंस मिनिस्टर हैं हुसैन अमीरुद्दौला। तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये लोग गए कहाँ थे, इनकी हत्या हुई कैसे। देखिए, ईरान के जस्ट बगल एक देश है अजरबैजान नाम का। यहाँ पर ये जो इब्राहिम राइसी हैं ये एक डैम यानी बांध का उद्घाटन करने गए थे, और वहाँ से जब बांध का उद्घाटन हो चुका तब यहाँ से तीन हेलीकॉप्टर वहाँ से रवाना हुए, और जिसमें ये दोनों बैठे थे सिर्फ वही उसी हेलीकॉप्टर की दुर्घटना हुई है, और बाकी दो जो दो थे वो सही सलामत ईरान पहुँच गए थे, लेकिन इन्हीं का हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। ये देखिए, ये ईरान है और यहाँ पर आपको ये वाला अजर, अजरबैजान दिख रहा है, और यहीं पर एक जगह थी तबरीज़, तबरीज़ नाम पर, नाम की जगह पर ही क्रैश हुआ है और ये लोग अजरबैजान से वापस आ रहे थे डैम का उद्घाटन करने के बाद। यानी ये गए तो थे डैम का उद्घाटन करने, लेकिन किसी ने इनको ही निपटा दिया। अब निपटा दिया है या खुद हेलीकॉप्टर क्रैश होने की वजह से हुआ, ये हम लोग आगे चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले ये जान लें, इब्राहिम रईसी, इनका जन्म हुआ था 1960 में और जो मृत्यु हुई वो 19 मई 2024 को हो गई है। फिर आगे ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी जो तिरसठ साल के थे और विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियन, इनका हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन हो गया है। और ईरान की सरकारी न्यूज़ एजेंसी इरना, यानी ईरान की इरना ने सोमवार सुबह यह जानकारी दी है कि अजरबैजान से लौटते समय उनका हेलीकॉप्टर रविवार शाम सात बजे लापता हो गया था। हादसे में हेलीकॉप्टर सवार सभी नौ लोग मारे गए थे। अच्छा, मैंने जब पंद्रह बताया था तो यहाँ पंद्रह नहीं, ये नौ लोग होंगे, तो ये नौ लोग मारे गए। और ऐसा उस समय हुआ है जब मध्य पूर्व एशिया यानी इस समय मिडिल ईस्ट में सिया बहुल देश ईरान अपने दो नेताओं को उस समय खोया है, यानी इनकी मौत तब हुई है जब इसराइल से उनके रिश्ते की टकराव की सीमा बिगड़ गई है। यानी इस समय इसराइल और ईरान का भी थोड़ा लफड़ा चल रहा था, तो उसी लफड़े के बीच में अगर इन दोनों की मौत होती है तो ये बड़ी बात है। इसीलिए यहाँ पर यह कयास लगाए जा रहे हैं कि या तो इसराइल ने मारा है इनको या तो अमेरिका ने मारा है। तो इसराइल की मोसाद ने या फिर अमेरिका की सीआईए ने, क्योंकि वहीं अमेरिका ईरान के संबंधों में भी तनाव है। तो देखने वाली बात यह है कि आगे क्या निकल के आता है, ईरान ने इसराइल ने मारा है या फिर अमेरिका ने मारा है। लेकिन इनकी मौत से ये है oil prices rise after Iran president die in helicopter crash. इससे ये है कि ऑयल के प्राइस महंगे हो जाएंगे, यानी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो पेट्रोल डीजल की कीमत है प्रति बैरल मिलता था पहले, वो हर हाल में बढ़ेगी। तो आगे बात करते हैं जहां पर इनका मलबा मिला है वो तबरीज़ नामक स्थान पे मिला है। आइए उसको भी देख लें। ये देखिए, ये है तो वह जगह, ये है हेलीकॉप्टर जो क्रैश हो गया है, यानी ये पूरी तरह से हेलीकॉप्टर का मलबा ही बचा हुआ है, बाकी इसमें कुछ बचा नहीं है। अब ऐसी स्थिति में आपको खुद ये देखकर लग रहा होगा कि जो भी इसमें रहा होगा वो डेफिनेटली मर गया होगा, या किसी के बचने की कोई उम्मीद इसमें दिख नहीं रही है। और ये वहीं ईरान के कुछ ऑफिसर्स हैं, ये जो भी वहाँ पे डेड बॉडी है उनको उठा के ला रहे हैं, मतलब जो भी उनको मिला है उसको उठा के ला रहे हैं। अब इन सबको जांच के लिए भेजा जाएगा, डीएनए के हिसाब से पता चलेगा कि हाँ वो इब्राहिम राइसी ही थे। बाकी ये भी कंफर्म करना बचा है कि वो वही हैं, हो सकता है कि वो कहीं गायब ना हो गए हों, बस ये कंफर्म करना है। बाकी तो ये कंफर्म है ही कि वो दोनों मर गए हैं। और उनकी मौत पर ईरान के जो सर्वे सर्वा हैं, देखिए वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं, मौत राष्ट्रपति की हुई, लेकिन जो सर्वे सर्वा हैं ईरान में जिसकी चलती है वो है खामेनेई। खामेनेई एक मुस्लिम लीडर हैं, ये ईरान के सर्वे सर्वा हैं, लेकिन राष्ट्र राष्ट्रपति से उनकी जनता या प्रशासन चलता था और सुप्रीम लीडर जो है वो खामेनेई हैं। तो उन्होंने ट्वीट करके ये जानकारी दी है कि sorrow and regret I have received the bitter news of the martyrdom of people president the competent hard working Haj Sayyid Ebrahim Raisi. यानी इन्होंने भी कंफर्म कर दिया है कि इब्राहिम राइसी अब नहीं रहे हैं इस दुनिया में। और आगे इन्होंने क्या ट्वीट किया है, prominent figure such as Tabriz Friday prayer leader हुज्जतल इस्लाम अल हेसम the delicate active foreign minister, यानी इन्होंने भी फॉरेन मिनिस्टर के मरने की पुष्टि कर दी है। बात कर लें खामेनेई की, तो सुप्रीम लीडर खामेनेई के उत्तराधिकारी कहलाते थे रईसी। तो जो इब्राहिम रईसी हैं वो उनके खामेनेई के उत्तराधिकारी कहलाते थे, यानी अगर खामेनेई मतलब नहीं रहे या नहीं जिंदा रहे तो उनके बाद इब्राहिम रईसी ही सुप्रीम लीडर ईरान के बनेंगे, लेकिन उनसे पहले यही निपट लिए। आगे लिखा है तिरसठ साल के रईसी को ईरान के supreme leader Ayatollah Ali Khamenei का उत्तराधिकारी माना जाता था। रईसी एक कंटर कट्टरपंथी और धार्मिक रूप से रूढ़िवादी नेता थे। और सबसे बड़ी बात कि ईरान का राष्ट्रपति बनने से पहले वे कई न्यायिक पदों पर काम कर चुके, यानी वह ईरान के जज भी रह चुके हैं। तो प्रेसिडेंट होने से पहले जो रईसी थे वो ईरान के जज भी रह चुके थे और जज के पद पर उन्होंने यह तस्वीर उन राजनीतिक कैदियों की है जिन्हें सामूहिक सजाए मौत दी गई है। और इसी घटना के बाद राष्ट्रपति रईसी को तेहरान का कसाई कहा जाने लगा। भाई ईरान की राजधानी है तेहरान और राष्ट्रपति रईसी इब्राहिम रईसी जिनकी मौत हुई है इनको तेहरान का कसाई कहा जाता था, क्योंकि इन्होंने एक साथ इतने लोगों को मौत के मौत की सज़ा सुनाई थी। जब वो जज पर के काम पर कार्यरत थे तब उन्होंने एक साथ इतने लोगों को मौत की सज़ा सुनाई थी। यानी आप ये कह सकते हैं कि जो रईसी थे उनकी क्या बहुत अच्छी इमेज नहीं थी लोगों के बीच में, लेकिन इनकी मौत की घटना ने सबको अचंभित कर दिया, क्योंकि भाई कोई राष्ट्राध्यक्ष है उसकी मौत हो जाना अलग बात है, बुराई करना अलग बात है, लेकिन मौत हो जाना वो दूसरी बात है, और वो भी राष्ट्राध्यक्ष की। तो ये देखिए रईसी के राष्ट्रपति बनने से पहले अमेरिका ने उन पर बैन लगाया था, यानी अमेरिका ने पहले ही इन पर बैन लगा दिया था जब ये राष्ट्रपति बने नहीं थे तब भी, यानी जब ये जज थे तभी इन पर बैन लगा दिया गया था कि आपको अमेरिका में आने के लिए प्रतिबंधित किया जाता है। और रईसी ने क्या क्या किया है, उन्नीस सौ चौरानवे ये तेहरान के प्रोसिक्यूटर जनरल बने, फिर 2019 में ये ईरान के चीफ जस्टिस यानी जज बने, और फिर नवंबर 2019 में अमेरिका ने इन प्रतिबंध लगा दिए, यानी जब ये जज थे तभी इन पर प्रतिबंध लग गया था। और फिर फाइनली 19 जून 2021 को वो ईरान के राष्ट्रपति बने थे। यानी राष्ट्रपति बनने से पहले ये जज के काम कर चुके थे और उससे पहले ही अमेरिका ने इन पर बैन लगा दिया था कि आपको हमारे देश में आना नहीं है। तो इस तरह आप कह सकते हैं कि अमेरिका के और इजराइल ईरान के काफ़ी अच्छे संबंध नहीं थे, क्योंकि पहले ही जब इनको बैन कर चुके हैं तो इसी से यह कयास लग रहे हैं कि शायद इनकी मौत हादसा नहीं हादसा है, यानी साजिश के तौर पर इनको मारा गया है। लेकिन अब ये कार्रवाई में या जब जांच में निकल के आएगा तभी पता चलेगा कि क्या इनकी हत्या हुई थी या फिर वो सच में एक हादसा था। लेकिन अब प्रेसिडेंट की मौत के बाद अब वहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट कौन बनेगा, तो ये वाइस प्रेसिडेंट थे वहाँ पर और ये अब प्रेसिडेंट की जगह ले लेंगे, क्योंकि भाई जब वाइस प्रेसिडेंट नहीं रहेगा देश का तो वहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट ही उनकी जगह लेता है। तो अब ये जो है ये कुछ दिन लगभग 50 दिनों तक ये कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करेंगे, क्योंकि 50 दिनों के अंदर वहाँ पर एक नए जनरल इलेक्शन हो जाएंगे और फिर उन्हें नया राष्ट्रपति मिल जाएगा। और उनका नाम क्या था, तो उनका नाम है 2021 में ईरान के उपराष्ट्रपति बने थे मुखबेर, यानी जो ये हैं ये मुखबेर हैं, ये उपराष्ट्रपति थे, इसीलिए इनको प्रेसिडेंट का कार्यभार पद, पद मिलेगा।
फिर आगे देखते हैं, अब संभालेंगे राष्ट्रपति पद, यानी जो मुखबेर उपराष्ट्रपति थे अब राष्ट्रपति का पद संभालेंगे। आप न्यूज़ देख सकते हैं कि राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी को मौत के बाद डिप्टी प्रेसिडेंट मुखबेर को अंतरिम राष्ट्रपति बनाया गया, यानी इंटरिम राष्ट्रपति इनको बनाया गया। मुखबेर 2021 में इब्राहिम रईसी के पद संभालने के बाद उपराष्ट्रपति चुने गए थे, यानी ये भी चुन के आए थे और वाइस प्रेसिडेंट थे, ऐसा नहीं कि इनको ऐसे ही नियुक्त कर दिया गया। तो उन्हें पूर्व राष्ट्रपति रईसी का बेहद करीबी माना जाता है। इसी कारण पश्चिमी देशों ने यह आरोप लगाया कि मुखबेर उपराष्ट्रपति पद के लिए चुने नहीं गए हैं, बल्कि उनकी नियुक्ति हुई है। यानी सीधी सी बात यह है कि पश्चिम यानी जो अमेरिका समर्थित देश हैं वह किसी और देश की तारीफ कर ही नहीं सकते हैं। यानी अगर वो लोग इलेक्ट होके आए तो हाँ भाई जनता उनको चाहती है, और कोई और इलेक्ट होके आए, चुनाव में चुन के आए, तब उनको ज़बरदस्ती जिताया गया है। और यहाँ तक मुखबेर पर यूरोपियन यूनियन ने भी 2010 में प्रतिबंध लगा दिया था। उन पर ईरान के न्यूक्लियर और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में शामिल होने का आरोप लगा था। हालांकि दो सालों बाद उन पर से प्रतिबंध हटा लिया गया था। यानी ईरान से जो भी वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, अमेरिका समर्थित देश हैं, उनके रिश्ते कुछ अच्छे नहीं हैं। तो इसीलिए ये कयास लगाए जाते रहे हैं कि या तो इसराइल ने इनको मारा है, या तो अमेरिका ने मारा है, या अमेरिका समर्थित किसी देश ने। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चांस बन रहे हैं वो या तो सीआईए अमेरिका की, या तो मोसाद इनकी इसराइल वाली। लेकिन इसी बीच इन, इनकी मौत पर हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मोदी जी ने भी उनको श्रद्धांजलि अर्पित कर दी है और विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने भी उनको अपनी तरफ से कंडोलेंस समर्पित कर दिया है। और इंडिया ही नहीं, लगभग सभी देशों ने, इंडिया हो, पाकिस्तान हो, रशिया हो, चाइना हो, तुर्की हो, यानी जो भी मेजर कंट्रीज़ हैं उन्होंने सभी ने अपना अपना कंडोलेंस ईरान के प्रति दिखाया है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी इजराइल हैं या अमेरिका है या वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, जैसे यूके हो गया या फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, इन सब ने अब तक उनको श्रद्धांजलि भी अर्पित नहीं की है। यानी उन लोगों के हिसाब से इनका मर जाना बहुत ही अच्छी बात थी। तो अगर किसी देश से श्रद्धांजलि भी नहीं आ रही है तो आप इसका मतलब खुद समझ सकते हैं कि हो सकता है ये प्री प्लान्ड मर्डर हो। लेकिन जब तक एकदम बात सामने नहीं आ जाती तब तक कोई कह नहीं सकता कि ये हादसा था या मौत थी। यहाँ पर आप पाकिस्तान के प्रधानमंत्री का भी ट्वीट देख सकते हैं, शहबाज शरीफ का। इन्होंने भी ट्वीट करके अपना दुख जताया है। और बाकी चार्ल्स माइकल हैं और यहाँ पर जोसेफ बोरेल फॉरेंस हैं, यानी बहुत से लो, बड़े बड़े लोगों ने इन पर ट्वीट किया है और श्रद्धांजलि अर्पित की है, सिवाय अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज़ और इसराइल को छोड़कर। तो इससे भी ये कयास लगाया जा सकता है कि शायद उनका कुछ रोल रहा हो इनकी मौत में। इसीलिए सारी उंगलियां इजराइल के राष्ट्रपति पर उठ रही हैं, या जो इजराइल इजराइल के चीफ हैं प्रधानमंत्री, उन पर उठ रही हैं कि इन्हीं का पूरा हाथ है ईरान के राष्ट्रपति को मरवाने में। और अब आगे बात कर लें कि राष्ट्रपति जिस हेलीकॉप्टर में जा रहे थे वो हेलीकॉप्टर कहाँ का था? तो देखिए, राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी अमेरिका निर्मित बेल 212 हेलीकॉप्टर, यानी ये जो हेलीकॉप्टर था बेल 212 ये अमेरिका निर्मित था और इसी हेलीकॉप्टर में उड़ान भर रहे थे, जिसे खराब मौसम और कोहरे की वजह से अजरबैजान की सीमा के पास जंगल में इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी। यानी मौसम खराब था इसीलिए उनको इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी। और यह जो हेलीकॉप्टर था, हेलीकॉप्टर का मॉडल अमेरिका में बनाया गया था और उन्नीस की क्रांति के बाद इसे ईरान को बेचा नहीं जा सकता था। यानी आप ये कह सकते हैं कि बेल 2212 का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ख़राब रहा है। इस विमान की वजह से सबसे हालिया घातक दुर्घटना पिछले साल दो सितंबर 2023 में हुई थी। एक निजी तौर पर संचालित विमान संयुक्त अरब अमीरात के तट पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। यानी जिस हेलीकॉप्टर में रईसी जा रहे थे उसकी हालत बहुत अच्छी नहीं थी। इससे पहले भी ऐसे हेलीकॉप्टर में बहुत सारे लोग मारे जा चुके हैं। एक दुर्घटना 2018 में हुई थी जिसमें चार लोग मारे गए थे। बेल 212 चालक दल सहित 15 लोगों को ले जा सकता है, 15 लोगों को ले जा सकता है, लेकिन जितने लोग इसमें बैठे थे वो सभी मारे गए हैं। हेलीकॉप्टर कहाँ का है? अमेरिका का। और इस हेलीकॉप्टर की रिकॉर्ड स्थिति भी बहुत ख़राब रही है, इसीलिए यहाँ पर हम लोग ये कह सकते हैं कि शायद उनकी मौत हादसा नहीं थी, साजिश थी। लेकिन ईरान के सेना प्रमुख ने रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे की जांच के आदेश दे दिए हैं। यानी अगर कोई इसमें शामिल होगा तो उसकी हाई रैंकिंग कमेटी जांच की जाएगी और अगर किसी का हाथ इसमें आया तो उस पर उसी के हिसाब से कार्रवाई की जाएगी। रूस ने हेलीकॉप्टर दुर्घटना में जांच की मदद पेशकश की, यानी जो इनके हेलीकॉप्टर को निकालने में या ट्रैक करने में रशिया ने सहायता दी थी, टर्की ने भी अपना ड्रोन भेजा था, यानी सबके कंबाइंड सहयोग से ही इनके हेलीकॉप्टर का पता चल पाया है कि कहाँ गिरा था ये। और जांच होने के बाद ही हमें ये पता चलेगा कि उनकी मौत थी या दुर्घटना। रूस के पूर्व पूर्व रक्षा मंत्री और सुरक्षा परिषद के सचिव सर्गेई शोइगु ने कहा है कि वे ईरान को हेलीकॉप्टर दुर्घटना की जांच में सहयोग करने के लिए तैयार हैं। अल जजीरा ने रूसी स्टेट न्यूज़ एजेंसी आरआईए के हवाले से ये जानकारी दी है। यानी इस जांच को रशिया के मदद से किया जाएगा। और रशिया तो आपको पता है अमेरिका वालों के दुश्मन ही है, तो अगर कोई भी क्लू अमेरिका का मिलता है तो वह तुरंत उजागर करेगा। तो फिलहाल देखना यही है कि जांच में क्या निकल के आता है। और एक लास्ट सबसे बड़ी बात, अमेरिका में, अमेरिका राज्य में एक फ्लोरिडा राज्य है, वहाँ के एक सांसद ने कहा है कि हमें तानाशाही नेता से छुटकारा मिला है। यानी इब्राहिम राइसी की मौत से वहाँ के एक सांसद ने बोला कि हमें तानाशाही नेता से छुटकारा मिला है, यानी उनको बहुत ही अच्छा लगा, महसूस हुआ है। देखिए, रईसी की मौत पर अमेरिकी राज्य फ्लोरिडा के सांसद माइकल वॉल्ट्ज ने खुशी जताई है, यानी उन लोगों को बहुत खुशी मिली। उन्होंने कहा, कि ये अच्छी बात है कि हमें उनसे छुटकारा मिल गया। सांसद ने यह भी कहा कि उन्होंने मानवाधिकारों की हत्या की थी। मतलब दूसरों को मानवाधिकार की बात समझा रहे हैं और खुद नहीं देखते हैं कि उनके देश में क्या हो रहा है। और इस सांसद ने काफ़ी बड़ी बड़ी बातें बोली। उसने बोला कि ईरान इस घटना के लिए अमेरिका और इसराइल को जिम्मेदार ठहरा सकता है। भाई, जब तुम लोग मिले होगे तो क्यों नहीं ठहराएगा? वहीं फ्लोरिडा के ही रिपब्लिक सीनेटर ने भी, रिक स्कॉट ने भी इसे सहमति जताते हुए कहा कि रईसी के जाने से दुनिया और सुरक्षित हो गई है, यानी रईसी की मौत से इन सबको बहुत खुशी मिली है। और आगे उन्होंने ये भी कहा कि ईरान की जनता रईसी से प्यार नहीं करती थी और अब उनके मरने के बाद भी उन्हें कोई याद नहीं रखेगा। भाई, ये तुमको लगता है कि उन्हें कोई याद नहीं रखेगा। जिस देश का प्रेसिडेंट मर जाए उस देश पर क्या बीतती है ये तुम कैसे समझ सकोगे, क्योंकि तुम तो ठहरे एक मामूली सांसद। और लेकिन जब जांच होगी ना तब पता चलेगा कि अगर तुम्हारा हाथ निकला तो ईरान वाले तुरंत न्यूक्लियर बॉम्ब छोड़ देंगे, बाकी चाहे जो हो। और लास्ट में इन्होंने ये कहा कि सीनेटर ने उम्मीद जताई है कि ईरानी जनता हत्यारे तानाशाही से देश को मुक्त कराने में कामयाब होगी। यानी इनके बयान से आपको क्या लग रहा है कि इनकी मौत हत्या थी या साजिश थी? मतलब इनके बयानों से और इनके रवैये से आपको यही लग रहा है कि शायद इन्होंने मिल के हत्या करी है, लेकिन वो तो जब जांच होगी तभी पता चलेगा कि हत्या हुई है या हादसा था। और आपको क्या लगता है कि क्या इनकी हत्या हुई है या ये भी ऐसे ही हादसा था, एक्सीडेंट, दुर्घटना थी? आप हमें नीचे कमेंट में बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो भी इस समय करंट में न्यूज़ आती हैं उनकी मैं अपडेट आप सब तक साझा करता रहता हूं। तो इसके लिए हमारे चैनल से कनेक्ट हो जाएं। बाकी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।